हर कोई अपने आप को इंटेलिजेंट ही मानता है, हर किसी को लगता है कि वो बहुत इंटेलिजेंट है, दूसरों को वो बेवकूफ़ मानता है बट अपने आप को इंटेलिजेंट ही समझता है और इसी चक्कर में वो और ज़्यादा गलतियां कर बैठता है। बट एक्चुअल में जो इंटेलिजेंट होते हैं वो ऐसी गलतियां बिल्कुल नहीं करते हैं। कौन सी हैं वो गलतियां जो कि इंटेलिजेंट लोग बिल्कुल नहीं करते हैं, उन्हीं के बारे में बात करूंगी। हाय, मैं हूं प्रीति और स्वागत है आपका मेरे channel Jazba में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। गलती करना ह्यूमन टेंडेंसी है। हर कोई अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ मिस्टेक्स करता है, हर किसी से कुछ ना कुछ गलतियां ज़रूर होती हैं। ऐसा कोई नहीं है जिसने कभी अपनी लाइफ में कोई गलती ना की हो। कोई कितना भी सेंसिबल हो, कोई कितना भी इंटेलिजेंट हो, बट अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ बेवकूफ़ियाँ वो करता ही है, कुछ ना कुछ गलतियाँ उससे हो ही जाती हैं। बट वही समझदार होता है, वही इंटेलिजेंट कहलाता है जो कि अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करता है, अपनी गलतियों से सीखता है और आगे वो अलर्ट रहता है, अपनी गलतियों को वो बार-बार रिपीट नहीं करता है। जो अपनी गलतियों को समझता है और आगे उसे रिपीट नहीं करता है, ऐसा पर्सन जो है वो इंटेलिजेंट होता है। वो अपनी लाइफ में उस गलती से सबक लेता है। जो लोग एक्चुअल में इंटेलिजेंट होते हैं, ऐसे लोग जो हैं वो हर छोटी-छोटी बात पर हाइपर नहीं होते हैं, वो हर बात पर गुस्सा नहीं करते हैं, वो हर बात पर चीखते चिल्लाते नहीं हैं। वो अपनी बात को आराम से कहते हैं, वो दूसरों को अपनी बात को आराम से समझाते हैं और दूसरों को भी आराम से समझने की कोशिश करते हैं। वो हर बात पर अपना गुस्सा नहीं दिखाते हैं, वो नॉर्मल तरीके से बैठ करके अपनी बात को कहते हैं। उन्हें पता होता है कि सही बात को गलत टाइम पर कहना या गलत तरीके से कहना दोनों ही गलत है। अपनी बात को सही तरीके से सही टाइम पर रिप्रेजेंट करना चाहिए, ये चीज़ वो अच्छे से समझते हैं। इसीलिए वो टाइम और सिचुएशन के अकॉर्डिंग ही काम करते हैं और यही सारी बातें उन्हें औरों से अलग करती है, उनको इंटेलिजेंट बनाती है। जो लोग इंटेलिजेंट होते हैं वो ऐसे लोगों को समझाने की कोशिश नहीं करते हैं जो कि नहीं समझते हैं। मतलब उन्हें पता होता है कि कौन समझने वाले हैं और कौन नहीं समझने वाले हैं। जो लोग कोई चीज़ समझना नहीं चाहते हैं, ऐसे लोगों को वो समझाने में अपने टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं और चुप रहते हैं। वो डायरेक्टली किसी को गलत नहीं बोलते हैं। जैसे कि किसी ने कोई गलती कर दी है या कोई गलत है तो उसे डायरेक्टली ऐसा नहीं बोलते हैं कि आप गलत हैं या आपने गलती की है। वो उससे हम्बली बात करते हैं, वो उससे पोलाइट रहते हैं और इसी के ड्यूरेशन में, बातचीत के ड्यूरेशन में ही वो उसे रियलाइज़ करवाते हैं कि आपसे गलती हुई है या आपने गलत किया है। जब हम किसी से पोलाइटली बात करते हैं और उसे उसकी गलती रियलाइज़ करवाते हैं तो वो उस चीज़ को अच्छे से रियलाइज़ करता है और अपनी गलती को एक्सेप्ट भी करता है। बट अगर हम किसी से डायरेक्टली कहते हैं कि आप गलत हो, आपसे गलती हुई है, तो ऐसे में फिर उसका ईगो जो है वो बाहर आ जाता है। फिर बहुत कम चांस होता है कि वो अपनी गलती को एक्सेप्ट करे या फिर अपनी गलती को रियलाइज़ करे।
जो लोग इंटेलिजेंट हैं वो इस चीज़ को जानते और समझते हैं और इसीलिए वो डायरेक्टली किसी को गलत नहीं बोलते हैं, वो उसे उसकी गलती को रियलाइज़ करवाते हैं। ऐसा करने से उनके रिलेशन भी बचे रहते हैं, उनके रिलेशन भी नहीं ख़राब होते हैं और सामने वाला अपनी गलती को भी रियलाइज़ करता है और नेक्स्ट टाइम के लिए अलर्ट हो जाता है। जो लोग एक्चुअल में इंटेलिजेंट होते हैं वो अपने आप को बहुत स्मार्ट या फिर जीनियस नहीं मानते हैं। वो अपने आप को स्मार्ट या जीनियस मान करके दूसरों से नहीं भिड़ जाते हैं। वो दूसरों से आर्गूमेंट करने से भी बचते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि जब हम आर्गूमेंट करते हैं तो कभी-कभी हमें पता भी नहीं चलता है और आर्गूमेंट के ड्यूरेशन में हमारा जो रिलेशन है वो ख़राब हो जाता है, क्योंकि उस ड्यूरेशन में हमारा बिहेवियर जो है वो थोड़ा सा रूड हो जाता है और इससे हो सकता है कि सामने वाले को कुछ बुरा लग जाए। तो वो ये प्रेफर करते हैं कि वो आर्गूमेंट से बचे रहें, दूसरों की बात को सुनने और समझने की कोशिश करते हैं और अपनी बात को भी वो पोलाइटली रखते हैं, जिससे कि उनके रिलेशन भी बचे रहें और सामने वाला उनको समझ भी पाए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.